नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार RS STUDY TRICK परिवार में। और हम लेकर आए हैं राम सिंह यादव की पुस्तक के पूरे पचास अभ्यास पेपर सेट, जिसमें से आज करेंगे तेईसवें पेपर के पूरे पचास क्वेश्चन, जिसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, गणित एवं रीजनिंग सहित पूरे पचास प्रश्न दिए गए हैं। और यदि आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में तैयारी अच्छी है तो इन पचास में से कम से कम चालीस के जवाब आपको पहले से ही करने होंगे। और अंत में कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके जरूर बताना होगा कि पचास में से आप कितने सही कर पाए। साथ ही इन सभी वीडियो की पीडीएफ फाइल प्राप्त करना चाहते हो तो आज ही हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। आज का जीके का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? मुंबई, कोलकाता, सूरत या दिल्ली में? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी को कहाँ हुआ था? मुंबई में हुआ था। पहले ये अधिवेशन पूना में तय किया गया था, परंतु पूना में प्लेग फैलने के कारण पूना से यह मुंबई स्थानांतरित कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे मातरम किस पुस्तक से लिया गया? गीतांजलि, मुंडक उपनिषद, आनंद मठ या केसरी? तो वंदे मातरम क्या है? भारत का राष्ट्रीय गीत है और ये किसके द्वारा रचित है? यह बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित अपनी प्रसिद्ध पुस्तक आनंद मठ में है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। यह किस पुस्तक से लिया गया है? तो यह आनंद मठ से लिया गया है। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय भारत में कौन यात्री आया था? फाहियान, युआन च्वांग, मेगास्थनीज या मार्को पोलो? तो कौन सा विदेशी यात्री जो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय, चंद्रगुप्त द्वितीय जिसे विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है और भारत में विक्रम संवत की स्थापना की थी, गुप्त वंश का शासक चंद्रगुप्त द्वितीय, उसके समय में प्रथम चीनी यात्री भारत आया था जिसका नाम था फाहियान और चार सौ पाँच से लेकर चार सौ ग्यारह ईस्वी तक यह भारत में रहा था। एबीएम का पूरा नाम क्या है? Anti ballistic missile, army bomb missile, air force ballistic missile या अमेरिकन बम मिसाइल? तो क्या होगा एबीएम का पूरा नाम? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, एंटी बैलिस्टिक मिसाइल होगा। हिंदू मुस्लिम की एकता बढ़ाने के लिए किस आंदोलन में सहयोग दिया? कौन से आंदोलन ने सहयोग दिया था? असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, खिलाफत आंदोलन या भूदान आंदोलन? तो कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, खिलाफत आंदोलन। और खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? अली बंधु, जो दो भाई थे अली बंधु के नाम से प्रसिद्ध, जिनका नाम था शौकत अली और मोहम्मद अली। शौकत अली और मोहम्मद अली नामक दो भाइयों ने खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की थी। स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, पटामी सीतारमैया, जेबी कृपलानी या पुरुषोत्तम दास टंडन? तो कौन थे स्वतंत्रता के समय उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, जेबी कृपलानी। रोजर फेडरर कहाँ के निवासी है? इंग्लैंड, स्विट्जरलैंड, वेस्ट इंडीज, दक्षिण अफ्रीका। तो कहाँ के निवासी है रोजर फेडरर, जो कि एक प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी है? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, स्विट्जरलैंड के निवासी है। पंडित केलुचरण महापात्र यह नाम किससे जुड़ा है? कथक, कुचिपुड़ी, भरतनाट्यम या ओडिसी नृत्य? तो कौन से नृत्य के प्रसिद्ध नर्तक है Pandit Kelucharan Mohapatra? Option number D right होगा, ओडिसी नृत्य के प्रसिद्ध नृत्यांगना है। रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल, हॉकी, टेनिस या गोल्फ? तो किस खेल से संबंधित है Rovers cup? Option number A right होगा, फुटबॉल से संबंधित है।
राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? दस, बारह, पाँच या दो? तो कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है राष्ट्रपति राज्यसभा में? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, बारह सदस्य मनोनीत कर सकता है। और लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन सदस्य मनोनीत कर सकता है, परंतु वर्तमान में 2020 में संविधान संशोधन द्वारा इन्हें हटा दिया गया, अब एंग्लो इंडियन सदस्य नहीं मनोनीत कर सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा की सदस्य संख्या कितनी है? पाँच सौ बयालीस, पाँच सौ बावन, पाँच सौ पैंतालीस या पाँच सौ चालीस? तो वर्तमान में लोकसभा की सदस्य संख्या 545 है, परंतु यदि बात करें लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या की तो यह होगी पाँच सौ बावन। उपराष्ट्र उस राष्ट्रपति का नाम बताओ जो एक बार से अधिक कार्यकाल से चुना गया। Doctor Radhakrishnan, doctor Rajendra Prasad, doctor Zakir Hussain या वेंकटरमन। तो उस राष्ट्रपति का नाम होगा ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। शुरुआत से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक राष्ट्रपति बने थे और ये भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बिहार के गांधी और देश रत्न के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया डॉक्टर राधाकृष्णन। डॉक्टर राधाकृष्णन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे और राज्यसभा के प्रथम राज्य सभापति भी थे। या डॉक्टर राधाकृष्णन, डॉक्टर वेंकटरमन और डॉक्टर रमन प्रभाव तीन ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें सर्वप्रथम भारत रत्न से नवाजा गया था। डॉक्टर जाकिर हुसैन वे प्रथम राष्ट्रपति थे जिनकी पद पर मृत्यु हुई थी। हिमा दास किस राज्य की रहने वाली है? हिमा दास जो कि एक प्रसिद्ध धावक है, किस राज्य की है? ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, यहाँ पर असम के निवासी है। अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति? तो अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, राष्ट्रपति करता है। और यह किस अनुच्छेद के तहत करता है? तो अनुच्छेद छिहत्तर के तहत राष्ट्रपति अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति करता है। और अटॉर्नी जनरल जिसे हम महान्यायवादी कहते हैं, कौन है वर्तमान में? के के वेणुगोपाल है। इसे शपथ भी राष्ट्रपति दिलाता है और इसकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति करता है और यह त्याग पत्र भी राष्ट्रपति को देता है। और अटॉर्नी जनरल का कार्यकाल भी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होता है। ये सभी बातें अनुच्छेद छिहत्तर में लिखी गई है। और अनुच्छेद अट्ठासी के तहत यह जो महान्यायवादी होता है वो संसद के किसी भी सदन में भाग ले सकता है, परंतु इसे मत देने का अधिकार नहीं है। यह बात किस अनुच्छेद में लिखी गई है? अनुच्छेद अट्ठासी में लिखी गई है कि अटॉर्नी जनरल को मत देने का अधिकार नहीं है, परंतु यह किसी भी सदन में भाग ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत की तीसरी लड़ाई किसने जीती? बाबर, अकबर, मराठा या अहमद शाह अब्दाली? तो पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ में कब हुआ था? सत्रह सौ इकसठ में अहमद शाह अब्दाली और मराठा शासक सदाशिव राव बाहू के मध्य लड़ा गया, जिसमें अहमद शाह अब्दाली विजय हुआ था। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। तो यह थे जीके के पंद्रह क्वेश्चन। हम नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे साइंस के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। साइंस का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया कि एक्यूपंक्चर क्या है? देखा एक रोग है, ट्यूब और टायर की सफाई है, सुइयों के माध्यम से उपचार विधि है, कैंसर के उपचार की विधि है। तो क्या है acupuncture? Option number C right होगा, सुइयों के माध्यम से उपचार विधि होती है एक्यूपंक्चर।
पृथ्वी के चारों ओर रुक गति करता हुआ, ठीक है, यहाँ पर रुका ऑप्शन नहीं दिया गया, मिसप्रिंटिंग के कारण हुआ। गति करता हुआ रॉकेट भारहीन होता है क्योंकि रॉकेट पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर होता है, रॉकेट पर लगने वाला गुरुत्वीय बल अभिकेंद्रीय बल में प्रयुक्त होता है, रॉकेट पर पृथ्वी पर का गुरुत्वीय बल ब्रह्मांड के अन्य पिंडों के गुरुत्वीय बल के विपरीत होता है, या फिर कौन सा कारण होगा इसमें से? यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी राइट होगा क्योंकि रॉकेट पर जो लगने वाला गुरुत्वीय बल है वो अभिकेंद्रीय बल में प्रयुक्त हो जाता है, इसीलिए पृथ्वी के चारों ओर गति करता हुआ रॉकेट क्या होता है, भारहीन होता है। एक खाली बर्तन को पानी से भर दिया जाता है तो इसकी आवृत्ति में क्या परिवर्तन आएगा, बढ़ेगी, घटेगी, समान रहेगी या फिर कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्या होगा इसमें से? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। खाली बर्तन को यदि पानी से भर दिया जाता है तो इसकी आवृत्ति क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। मसूड़ों में होने वाली बीमारी कौन सी है, स्कर्वी, रिकेट्स, बेरी बेरी या रतौंधी? तो कौन सा रोग मसूड़ों में होता है? स्कर्वी रोग से मसूड़ों में खून आने लगता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। और स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये विटामिन सी की कमी से होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी दिया गया, बी में रिकेट्स दिया गया। रिकेट्स किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी और ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी रोग होता है। एक पदार्थ में किसी द्रव्यमान का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा उस पदार्थ की क्या होती है? विशिष्ट ऊष्मा, जल तुल्यांक, मोलर विशिष्ट ऊष्मा या ऊष्माधारिता। तो एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा क्या होती है? ऊष्माधारिता कहलाती है। उसकी ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पर। पहाड़ों पर दाल देर से गलती है क्योंकि ऊंचाई पर ऑक्सीजन की कमी होती है, वायु दाब कम होता है, ऊंचाई पर ठंडक होती है, या इनमें से कोई नहीं। तो पहाड़ों पर दाल देर से गलने का कारण क्या होगा? यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। पहाड़ों पर ऊंचाई पर वायु दाब कम होता है तो इसीलिए दाल क्या होती है, देर से गलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत है? सौर ऊर्जा, पेट्रोल, प्राकृतिक गैस या कोयला। तो पेट्रोल, प्राकृतिक गैस और कोयला ये क्या सभी पारंपरिक स्रोत है, परंतु सौर ऊर्जा क्या गैर पारंपरिक स्रोत है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। एक किलोग्राम पानी में एक डिग्री सेल्सियस वृद्धि करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं? एक डिग्री सेल्सियस वृद्धि करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहेंगे? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, किलो कैलोरी कहते हैं। विजातीय आवेशों के मध्य लगने वाला बल के कौन सा बल होता है? गुरुत्वीय बल, चुंबकीय बल, नाभिकीय बल या कुलाम का आकर्षण बल। कॉलम नहीं है यहाँ पर, कुलाम का आकर्षण बल होगा। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पर। मनुष्य द्वारा स्वसंश्लेषित विटामिन कौन सा? Vitamin K, vitamin A, vitamin C या विटामिन डी। तो स्वसंश्लेषित विटामिन डी होगा क्योंकि ये सूर्य के प्रकाश से प्राप्त होता है और ये इससे इसकी कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है? इसकी कमी से अस्थि मृदुता या रिकेट्स रोग होता है जिससे हड्डियों में कमजोरी आती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, विटामिन डी है जो कि स्वसंश्लेषित विटामिन है।
प्राथमिक रंग कौन से है इनमें से? लाल, नीला, पीला, लाल, नीला, हरा, लाल, नीला, हरा, पीला या लाल, हरा, पीला। तो कौन से होंगे प्राथमिक रंग? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, प्राथमिक रंग लाल, नीला और हरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय क्षेत्र मापने का यंत्र है गास मीटर, पैरामीटर, कंपास या डेकामीटर। तो कौन सा होगा चुंबकीय क्षेत्र मापने का यंत्र? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, गास मीटर से चुंबकीय क्षेत्र मापा जाता है। सौ डिग्री सेल्सियस पर जल से जलने जलने की अपेक्षा सौ डिग्री भाप पर जलना क्या होगा? अति खतरनाक होगा, कम खतरनाक होगा, समान खतरनाक होगा या इनमें से कोई नहीं। तो सौ डिग्री सेल्सियस पर पानी से जलते है उसकी अपेक्षा यदि भाप से जलती है तो वो अधिक खतरनाक होगा, क्योंकि भाप में गुप्त ऊष्मा अधिक होती है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, अधिक खतरनाक होगा। चूहों के विष का रासायनिक नाम क्या है? Zinc oxide, potassium cyanide, lead nitrate या जिंक फास्फाइड। तो क्या कहते हैं चूहों के विष को? ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, यहाँ पर जिंक फास्फाइड कहते हैं चूहों के विष का रासायनिक नाम होता है। विद्युत धारा की इकाई क्या है? कूलाम प्रति सेकंड, न्यूटन सेकंड या फेराडे या कूलम। तो क्या होगी विद्युत धारा की इकाई? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, कूलाम प्रति सेकंड होगी। तो यह थे साइंस के पंद्रह क्वेश्चन। अब नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे गणित के पंद्रह क्वेश्चन। मैथ का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि यदि x प्लस वाई बराबर चार और x square minus y square बराबर आठ है तो x माइनस वाई का मान ज्ञात करना। तो यहाँ पर दिया गया x square minus y square, तो a square minus b square लिख सकते हैं या फिर x square minus y square लिख सकते हैं। इसका मान क्या होगा? इसका मान होता है एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस के वाई, ठीक है, यही होता है एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस के वाई होता है, बराबर दिया गया आठ। तो एक्स माइनस वाई का मान पूछा हमें, ठीक है, तो एक्स माइनस वाई अपनी जगह सेफ रहेगा और एक्स प्लस वाई का मान दिया गया हमारे पास कितना चार, तो चार बराबर कितना होगा आठ। ये चार इस और गुणा में पक्षांतरण करेंगे क्या हो जाएगा भाग में, तो x माइनस वाई का मान कितना आ जाएगा आठ में चार का भाग देंगे कितना आएगा दो। तो x माइनस वाई का मान पूछा और जो कि कितना निकाला हमने दो निकाला, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। एक कमरे की लंबाई 10 मीटर, चौड़ाई 5 मीटर तथा ऊंचाई 5 मीटर है। कमरे की दीवारों पर पिचहत्तर सेमी चौड़ा कागज लगाने का खर्च दस रुपये प्रति मीटर है, तो कुल खर्च कितना होगा? सर्वप्रथम हमें क्या करना है, कमरे का क्षेत्रफल ज्ञात करना। कमरा कैसा घनाभ का आकार का, क्योंकि लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई तीनों दी गई है और कमरा हमेशा घनाभ के आकार का होता है, ये हमें पता है। तो घनाभ के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, दो इंटू लंबाई कितनी है दस इंटू चौड़ाई पाँच दी गई है प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई प्लस ऊंचाई इंटू लंबाई, यही होता है घनाभ के क्षेत्रफल का सूत्र। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, दो इंटू दस को पाँच से गुणा करेंगे पचास, पाँच को पाँच से करेंगे पच्चीस और पाँच को दस से करेंगे कितना आएगा पचास। पचास और पचास कितने होते हैं सौ और पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस को दो से गुणा करेंगे तो कितना आएगा क्षेत्रफल दो सौ पचास। परंतु हमें दो सौ पचास का नहीं निकालना है क्योंकि केवल उसकी दीवारों पर कागज चिपकाना, छत और फर्श पर नहीं चिपकाना। तो एक तो छत का क्षेत्रफल घटाना, एक फर्श का क्षेत्रफल घटाना। तो छत किस प्रकार की होती है, आयताकार होती है और फर्श भी आयताकार होती है। तो दो क्षेत्रफल घटाना, छत और तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई, और लंबाई दस मीटर है, चौड़ाई पाँच मीटर है, तो दस इंटू पाँच और इंटू क्या करना है, हमें दो का घटाना एक छत और एक फर्श, तो दो से गुणा करना, ठीक है। दस को पाँच से गुणा किया पचास, पचास को दो से गुणा किया तो कितना आएगा सौ। दो सौ पचास में से सौ घटाएंगे तो कितने बचेंगे एक सौ पचास। अब इसका क्षेत्रफल आ गया, इस एक सौ पचास क्षेत्रफल पर एक सौ पचास मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल पर हमें क्या चिपकाना, कागज चिपकाना। और कागज कितने सेंटीमीटर का, पिचहत्तर सेंटीमीटर का, तो एक सौ पचास अब पिचहत्तर सेंटीमीटर है, इसे मीटर में बदलेंगे तो कितना लिखेंगे, पिचहत्तर बटे सौ। अब हमें क्या करना है, इसमें एक सौ पचास में भाग देना है पिचहत्तर बटे सौ मीटर का, तो इसमें भाग देंगे तो क्या करेंगे, इसका उल्टा कर देंगे गुणा में चेंज करने के लिए सौ बटे पिचहत्तर कर देंगे। और इंटू एक मीटर पर कितने रुपए का लगता है, दस रुपये का खर्चा लगता है, तो दस से गुणा करवा देंगे, ठीक है। पिचहत्तर से डेढ़ सौ कितनी बार कटेंगे, बीस बार, सॉरी दो बार कटेंगे। दो को सौ से गुणा किया दो सौ और दो सौ को दस से गुणा किया कितना आएगा दो हज़ार। तो कुल कितने रुपए का खर्चा आएगा, दो हज़ार रुपये का खर्चा आएगा। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ इंटू छः, कोष्टक में दिया गया दो बटे तीन भाग चार बटे नौ इंटू दो बटे तीन। तो हमें क्या करना है, इन्हें सरल करना है। तो आठ इंटू छः लिखा गया। पहले हमें सर्वप्रथम क्या करना होता है, कोष्टक को हल करना होता है, बोर्ड मास का नियम यही बोलता है। तो दो बटे तीन है, आगे वाली संख्या भाग में दी गई, गुणा में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, इसका उल्टा कर लेंगे, नौ बटे चार कर लेंगे और कोष्टक से बाहर इंटू दो बटे तीन लिखा गया, ठीक है। तीन से नौ कितनी बार कटेंगे, तीन से नौ कटेंगे तीन बार, दो एक कम दो, दो दूनी चार, तो कोष्टक के अंदर कितने बचे, दो बटे तीन बटे दो बचे, तो आठ इंटू छः इंटू तीन बटे दो कोष्टक के अंदर वाले और कोष्टक के बाहर वाले दो बटे तीन। अब देखिए तीन से तीन कट जाएंगे, दो से दो कट जाएंगे, हमारे पास कितने बचे, आठ इंटू छः, आठ को छः से गुणा किया तो कितना आना चाहिए, अड़तालीस आना चाहिए, परंतु किसी भी ऑप्शन में अड़तालीस नहीं दिया गया तो ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, इनमें से कोई नहीं। यदि एक बेलन की त्रिज्या दोगुनी कर दी जाए तो इसके आयतन कितना गुना बढ़ जाएगा, दो तीन आठ या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए एक बेलन की त्रिज्या हम इसे सरल करके देखते, ठीक है, इन्हें सिद्ध करके देखेंगे। जैसे हमारे पास एक बेलन है जिसकी बेलन के आयतन का सूत्र कितना होता है, बेलन के आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, पाई आर स्क्वायर एच ये बेलन के आयतन का सूत्र। अब मान लिया कि इसकी त्रिज्या भी एक है और इसकी ऊंचाई भी एक है, तो हमारे पास कितना आएगा, पाई इंटू एक इंटू एक इंटू एक, यही आएगा। तो कितना आएगा उत्तर, कितना आएगा, पाई उत्तर आएगा या बाईस बटे सात उत्तर आएगा, जो भी है। यदि कब आएगा, जब हमारे पास त्रिज्या कितनी थी, एक। अब क्या करना, त्रिज्या को दुगुनी करनी, एक का दुगुना कितना होता है, दो करना, ठीक है। तो त्रिज्या कितनी हो गई अब हमारे पास दो, दो होगी।
तो कितना होगा, पाई इंटू दो इंटू दो का स्क्वायर है, दो इंटू ऊंचाई वही रहेगी एक, तो दो को दो से गुणा करेंगे कितना आएगा चार, तो अब कितना आ गया चार पाई आएगा। तो जब हम त्रिज्या को दोगुनी करते हैं तो इसके आयतन में क्या प्रभाव पड़ेगा, आयतन चार गुना हो जाएगा, जो कि इनमें से किसी भी ऑप्शन में नहीं दिया गया। आपकी किताब में तीन दिया गया परंतु तीन नहीं होगा, इसीलिए हमने सिद्ध किया ये कि जब हम त्रिज्या को दुगुनी करते हैं तो इसका आयतन कितना गुना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। और ये क्यों हो जाएगा, क्योंकि सूत्र में क्या दिया गया, आर का स्क्वायर दिया गया, और जब भी स्क्वायर दिया गया होता है तो उसमें जब परिवर्तन करते हैं दुगुना करते हैं तो उसका कितना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। ठीक है, दो का स्क्वायर चार होता है। सही विकल्प चुनिए। ठीक है, नौ sec square A minus नौ टेन स्क्वायर ए बराबर आगे क्वेश्चन मार्क दिया गया। तो सेक स्क्वायर यहाँ पर नौ कॉमन आ रहा है, इसमें भी नौ है और इसमें भी नौ है, तो हम क्या करेंगे, नौ को बाहर ले लेंगे और क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक A sec square A minus के हो जाएगा टेन स्क्वायर ए। ठीक है, ये आ गया हमारे पास। तो हमारे पास एक सर्वसमिका होती है त्रिकोणमितीय की sec square theta minus tan square theta बराबर कितना होता है, एक होता है, या फिर यह होता है एक प्लस सेक स्क्वायर थीटा बराबर टेन थीटा इस पर टेन स्क्वायर थीटा इस प्रकार की होती है। तो इसका मान कितना होता है, उस सर्वसमिका के आधार पर एक होता है। तो नौ इंटू एक कितना हो जाएगा, नौ इंटू एक हो जाएगा, नौ एक कम नौ, नौ ही होगा। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। पच्चीस बटे इक्यासी का एक बटे की घात दी गई है, एक बटे दो का मान ज्ञात करना। ठीक है, एक बटे दो या पॉइंट पाँच लिख सकते हैं हम, कोई दिक्कत नहीं। तो पच्चीस बटे इक्यासी है, इसकी घात दी गई है हमारे पास कितनी, एक बटे दो। तो जब हमारे पास घात दो दी गई होती है तो हम क्या करते हैं, उसका स्क्वायर करते हैं, उसका वर्ग करते हैं। और जब एक बटे दो दी गई होती है तो हम क्या करते हैं, उसका वर्गमूल करते हैं। ठीक है, तो पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है पाँच, और इक्यासी का कितना होगा नौ। तो पाँच बटे नौ इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। यदि 2.5 क्विंटल चावल की कीमत 180 हो तो चार बटे छः, सॉरी दो बटे पाँच क्विंटल चावल की कीमत एक सौ अस्सी रुपये हो तो चार बटे छः क्विंटल की कितनी होगी। ठीक है, तो दो बटे पाँच की एक सौ अस्सी है तो एक की कितनी हो जाएगी, एक सौ अस्सी इंटू दो बटे पाँच का भाग देना है। और जब भी हम भाग देते हैं और गुणा में बदल दे तो क्या करते हैं, उसका उल्टा कर देते हैं। दो बटे पाँच का उल्टा कितना हो जाएगा, पाँच बटे दो। और इंटू हमें ज्ञात किसकी करनी है, चार बटे छः की ज्ञात करनी है। ठीक है, चार बटे छः। अब हम क्या करेंगे, दो से ये कितनी बार कटेगा, दो से ये कटेगा, दो दूनी चार। ठीक है, और छः से ये कितनी बार कटेगा, छः से ये कटेगा तीस बार। ठीक है, तीस को पाँच से गुणा किया कितना आएगा, एक सौ पचास। एक सौ पचास को दो से गुणा किया कितना आएगा, तीन सौ आएगा। तो चार बटे छः क्विंटल की कीमत कितनी होगी, तीन सौ रुपये होगी। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। समलंब चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाओं का जोड़ा होता है। समलंब चतुर्भुज के आमने सामने की भुजा बराबर छोटी नहीं होती है, समांतर होती है हमेशा। ठीक है, दो भुजाएं होती है, इस प्रकार का होता है समलंब चतुर्भुज का चित्र। यह समलंब चतुर्भुज, इसमें यह आमने सामने की भुजाएं क्या होती है, समांतर होती है हमेशा। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर।
सेक साठ का मान कितना होता है? सेक साठ का मान होता है कोस साठ का उल्टा, ठीक है। कोस साठ का मान होता है एक बटे दो, तो सेक साठ का कितना होगा? दो बटे एक। हर में एक लिखने की कोई आवश्यकता नहीं होती, तो कितना होगा? दो होगा। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। एक छात्रावास में एक बटे चार छात्र प्रताप हाउस में, तीन बटे दस छात्र रंजीत हाउस में तथा तीन बटे बीस छात्र शिवाजी हाउस में पढ़ते, बाकी बचे अठारह छात्र चंद्रगुप्त हाउस में पढ़ते। तो कुल छात्रों के लिए हमें ज्ञात करना है कि यह अठारह कौन सा भाग है। यह अठारह होने के लिए इसमें से इसे एक में से घटा लेंगे, तो यह कुल कितना भाग हो गया? एक बटे चार प्लस के एक बटे तीन बटे दस प्लस के तीन बटे बीस, ये इतना ही दिया गया। यह कितना, इनमें लघुत्तम क्या आ रहा है? बीस आ रहा, बीस में सभी का भाग जा रहा है, बीस में चार का भाग कितनी बार गया? पाँच बार। दस का भाग दो बार, दो को तीन से गुणा किया कितना आया? छः, और बीस का भाग एक बार, एक को तीन से गुणा किया कितना आया? तीन। तो छः पाँच ग्यारह और तीन कितने हो गए? चौदह बट्टे बीस, चौदह बट्टे बीस है, ठीक है। दो से ये सात बार और ये कितनी बार? दस बार, तो कुल कितने आए? सात बट्टे दस है। अब ये कितने कम रह गए? एक में से सात बटे दस को घटाएंगे तो कितने कम रह गए? तीन बटे दस कम रह गए, जो कि ये अठारह छात्र है, ये कितने? तीन बटे दस छात्र है। तीन बटे दस छात्र कितने? अठारह, तो कुल छात्र कितने हो जाएंगे? तीन बटे दस का भाग देंगे और जैसे ही भाग देंगे तो क्या करेंगे? उल्टा करेंगे, दस बटे तीन से गुणा करेंगे, ठीक है। तीन से अठारह कितनी बार कटेंगे? तीन से अठारह कटेंगे छः बार, और छः को दस से गुणा किया कितना आएगा? साठ। तो कुल कितने छात्र है उसमें? साठ छात्र है। पंद्रह सौ चौंतीस में कम से कम कौन सी संख्या जोड़ी जाए ताकि यह इकतीस का पूर्ण भाजक बन जाए? तो पंद्रह सौ चौंतीस में इकतीस का भाग देना, ठीक है, इकतीस का भाग देना कितनी बार जाएगा ये? पंद्रह सौ चौंतीस, ठीक है, इकतीस का भाग देना पहले कितनी बार जाएगा? ये भाग जाएगा चार बार, ठीक है, चार बार कितना आएगा? एक सौ चौबीस आएगा, ठीक है। एक सौ चौबीस, एक सौ तिरपन में से एक सौ चौबीस घटाएंगे तो कितना आएगा? उनतीस बचेगा, ठीक है। अब भाग जाएगा आगे वाला चार उतारा भाग जाएगा नौ बार, और कितने आएंगे? दो सौ उन्यासी आएंगे, तो लगभग उनपचास बार भाग जा रहा है। परंतु हमें क्या करना है, इसमें जोड़कर पूर्ण भाजक बनानी, मतलब पचास बार भाग देना पूरा पूरा, उनपचास बार देकर शेष नहीं रखना हमें, पूरा पचास बार भाग देना। तो पचास बार भाग देंगे तो कितना आएगा? इकतीस को पचास से गुणा करेंगे तो कितना आना चाहिए? आना चाहिए हमारे पास पंद्रह सौ पचास, ठीक है, पंद्रह सौ पचास आना चाहिए। परंतु ये पंद्रह सौ पचास में से कितना कम है? ये सोलह कम है, तो इसमें सोलह और जोड़ने पर यह इकतीस की पूर्ण भाजक संख्या बनेगी। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, सोलह और जोड़ना पड़ेगा इसमें। वह संख्या ज्ञात करें जिसमें छह जोड़ने पर सत्ताईस, छत्तीस, तिरसठ व एक सौ आठ का पूर्ण भाजक बन जाए। तो हमें क्या करना, सर्वप्रथम सत्ताईस, छत्तीस, तिरसठ और एक सौ आठ का पूर्ण भाजक देखना, और पूर्ण भाजक देखने के लिए हम क्या करते हैं, उसका एलसीएम लेते हैं, अर्थात लघुत्तम समापवर्त्य लेते हैं। तो सत्ताईस, छत्तीस, तिरसठ और एक सौ आठ, इसका हमें क्या लेना, लघुत्तम लेना। लघुत्तम लेने के लिए सर्वप्रथम हम दो का भाग देते हैं, ठीक है। सत्ताईस में नहीं जाता है, छत्तीस में जाता है अट्ठारह बार, तिरसठ में नहीं जाता है और एक सौ आठ में जाता है चौपन बार। फिर से दो का भाग देंगे, सत्ताईस में नहीं जाएगा, अट्ठारह में नौ बार जाएगा, तिरसठ में नहीं जाएगा और चौपन में सत्ताईस बार जाएगा। अब भाग देना हमें तीन का, तीन का भाग सत्ताईस में नौ बार, नौ में तीन बार, तिरसठ में इक्कीस बार और सत्ताईस में नौ बार। फिर से तीन का भाग देंगे कितनी बार, नौ में तीन बार, तीन में एक बार, ठीक है, इक्कीस में सात बार और नौ में तीन बार। तो अब यहाँ पर देखिए तीन कॉमन है, तीन से एक बार भाग देने पर चला जाएगा और सात में सात का ही भाग जाएगा, तो सात को तीन से गुणा करेंगे कितना आएगा, सात तीन इक्कीस, इक्कीस को तीन से गुणा किया कितना आएगा तिरसठ, और तिरसठ को तीन से गुणा किया कितना आएगा, तिरसठ को तीन से गुणा करने पर आएगा एक सौ नवासी, ठीक है। एक सौ नवासी का दुगुना कितना होता है, एक सौ नवासी को दो से गुणा करना फिर दो से गुणा करना, ठीक है। एक सौ नवासी का कितना निकालना, दुगुना निकालना, कितने आएंगे, नौ दूने अठारह, सोलह एक सत्रह, दो एक तीन, तीन सौ अठहत्तर, तीन सौ अठहत्तर का दुगुना कितना होगा, तीन सौ अठहत्तर का दुगुना होगा तीन सौ अठहत्तर का आठ दूने सात सौ, सात सौ छप्पन होगा। परंतु ये क्या बोल रहा है कि इसमें सात जोड़ने पर पूर्ण भाजक होगी, परंतु ये सात सौ छप्पन तो पूर्ण भाजक है वैसे भी, तो क्या कर देंगे हम इसमें से छः घटा देंगे। तो सात सौ पचास में यदि हम छः जोड़ेंगे तो कितना आएगा, सात सौ छप्पन आएगा। तो सात सौ पचास क्या होगी, उसकी पूर्ण भाजक होगी। सात सौ पचास में छः जोड़ने पर यह सत्ताईस, छत्तीस, तिरसठ और एक सौ आठ का पूर्ण भाजक हो जाएगा। यदि tan A plus cot A बराबर दो हो तो ए का मान क्या होगा, थीटा का मान पूछ रहा है, tan theta plus cot theta बराबर दो हो तो देखिए टेन पैंतालीस का मान होता है एक और कोट पैंतालीस का भी होता है एक, और एक और एक कितना होता है दो होता है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक का मान हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। दस व्यक्ति एक काम को बीस दिन में पूरा करते हैं तो बीस व्यक्ति उसी काम को कितने दिन, दस व्यक्ति एक काम को बीस दिन में पूरा करते हैं तो एक व्यक्ति उस काम को कितने दिन में करेगा, बीस इंटू दस अर्थात कितने दिन में करेगा, दो सौ दिनों में करेगा। तो बीस व्यक्ति उसी काम को कितने दिन में करेंगे, बीस का भाग देंगे, बीस से बीस कैंसिल, तो कितने दिन में करेंगे, दस दिन में करेंगे। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। एक पार्क की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात चार है। पार्क की परिधि तीन सौ बीस मीटर है। पार्क के भीतर दीवार में दो मीटर चौड़ा रास्ता बनाया गया। रास्ते को बनाने का कुल खर्च एक पॉइंट पचास रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से, तो कितना होगा। दिया कि यहाँ पर पार्क के लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात दिया गया और परिधि दी गई। परिधि का सूत्र क्या होता है, दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। तो लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर कितना हो जाएगा, तीन सौ बीस में दो का भाग देंगे कितना हो जाएगा, एक सौ साठ। तो अनुपातों का योग कितना हो रहा है, चार हो रहा है, और इसका लंबाई और चौड़ाई का योग कितना हो रहा है, लंबाई और चौड़ाई का योग हो रहा है एक सौ साठ। तो चार बराबर एक सौ साठ है तो एक बराबर कितना हो जाएगा, चार से ये कट जाएगा कितनी बार, चालीस बार। तो तीन का मान कितना हो जाएगा, चालीस को तीन से गुणा करेंगे एक सौ बीस लंबाई आ जाएगी और एक का मान चालीस हो रहा है, तो एक सौ बीस लंबाई और चालीस चौड़ाई। अब क्या करना है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना। पहले तो इस अब आयताकार यह पार्क बना गया, बनाया गया और इसमें यह क्या किया गया, ये एक रास्ता बनाया गया। तो यह दो मीटर इधर से कम होगा, दो मीटर इधर से कम होगा, तो यह कितनी हो जाएगी एक सौ सोलह और ये हो जाएगी छत्तीस। ठीक है, पहले पूरे का क्षेत्रफल निकालना, फिर इसका निकाल कर घटा देना, तो किसका आ जाएगा, रास्ते का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो पूरे का क्षेत्रफल कितना होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई, लंबाई एक सौ बीस है और चौड़ाई कितनी है, चालीस है, तो क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, बारह चौके कितने होते हैं, अड़चास, चार हज़ार आठ सौ आ जाएगा। ठीक है, अब इसका क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, एक सौ सोलह इंटू कितना होता है, छत्तीस। एक सौ सोलह को छत्तीस से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, छत्तीस को छः से गुणा किया तो कितना आता है, दो सौ सोलह के छः के हासिल की कितनी होती है, एक छत्तीस और इक्कीस कितने होते हैं, छत्तीस और इक्कीस होते हैं सत्तावन के साथ, छत्तीस और पाँच कितने होते हैं, इकतालीस सौ छियालीस। ठीक है, इकतालीस सौ अड़तालीस सौ में से इकतालीस सौ छियालीस घटाएंगे तो कितना बचेगा हमारे पास, यह बचेगा हमारे पास चौबीस और सात में से एक गया छः सौ चौबीस। ठीक है, अब यह बोल रहा है कि एक मीटर पर एक पॉइंट पाँच रुपये का खर्चा लग रहा है, तो छः सौ चौबीस पर कितने रुपए का खर्चा लगेगा, तो छः सौ चौबीस इंटू कितना हो जाएगा, एक पॉइंट पाँच लिख सकते हैं, एक पॉइंट पचास लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो पंद्रह से पंद्रह चौके साठ, पंद्रह दूने तीस और छः छत्तीस, पंद्रह छक्के नब्बे और तीन कितने होते हैं, तिरानवे। एक संख्या से पहले दशमलव, एक से पहले दशमलव लगा दो तो कितना खर्चा आएगा, नौ सौ छत्तीस रुपये का कुल खर्चा आएगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। तो यह थे गणित के पूरे पंद्रह क्वेश्चन। अब नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे रीजनिंग के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। रीजनिंग का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि सत्रह पंद्रह तेरह ग्यारह नौ आगे की संख्या पूछ रहा है। ठीक है, तो सत्रह में से पहले दो घटाया, पंद्रह पंद्रह में से दो घटाया, तेरह तेरह में से दो घटाया, ग्यारह ग्यारह में से दो घटाया, नौ नौ में से दो घटाएंगे तो कितना आएगा, सात आएगा। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पर। यदि पंद्रह अगस्त को लाल किला तो छब्बीस जनवरी को, पंद्रह अगस्त को लाल किले पर तिरंगा फहराया जाता है, छब्बीस जनवरी को कहाँ पर फहराया जाता है, इंडिया गेट पर फहराया जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। किसी सांकेतिक भाषा में दिसंबर को R D E E B C M E लिखा जाता है, तो इसी प्रकार फरवरी को क्या लिखा जाएगा, तो किस प्रकार लिखा गया हमें देखना है। यह दिसंबर शब्द दिया गया, यहाँ पर क्या किया गया, सर्वप्रथम अंतिम शब्द उठाया, फिर कौन सा उठाया, आर, फिर उठाया प्रथम शब्द डी, फिर से अंतिम से दूसरा ई, और फिर प्रथम से दूसरा, फिर अंतिम से तीसरा, प्रथम से तीसरा और फिर बीच वाले। ठीक है, इसी प्रकार उठाया गया। तो फरवरी को भी हम इसी प्रकार लिखेंगे, पहले अंतिम शब्द कौन सा, वाई, तो वाई उठाया, फिर प्रथम शब्द एफ, फिर इधर से दूसरा आर, फिर इधर से दूसरा ई, फिर कौन सा हो जाएगा, फिर हो जाएगा ए इधर से, फिर इधर से हो जाएगा बी, फिर यू और फिर अंत में आर. तो Y F R E A B U R, Y F R E A B U R कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर।
ए बी की बहन है, ए सी का पिता है, बी सी का पुत्र है, तथा तब ए ई से ए का ई से क्या संबंध होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या दिया गया, ई क्या है, बी की बहन है, ठीक है, ई और बी दो बहन भाई है, ठीक है। ए सी का पिता अभी तक कोई संबंध, बी सी का पुत्र है, तो ई और बी क्या है, सी के पुत्र है, और ए इनका क्या हो जाएगा, सी का पिता क्या हो जाएगा, दादाजी हो जाएगा। तो ए का ई से क्या संबंध होगा, ए ए सी ई का क्या हो जाएगा, दादाजी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, क्या होगा, दादा होगा। मैं दस मीटर पूर्व में चला, ठीक है, यह उत्तर हो जाएगा, यह दक्षिण, यह पूर्व और यह पश्चिम, ठीक है। यह बोल रहा है कि मैं दस मीटर पूर्व में चला, ये दस मीटर पूर्व हो गया, ठीक है। इसके बाद उत्तर दिशा में मुड़ा, इधर मुड़ा और बीस मीटर चला, ये बीस मीटर उत्तर हो गया। अब वह दाएं मुड़ा, यानी यहाँ से दाएं इधर मुड़ रहा, ठीक है, और दस मीटर चला। अब प्रारंभिक बिंदु से किस ओर है, यह दिशा है, तो यह दिशा कौन सी हो गई, यह उत्तर हो गया और यह पूर्व हो गई, तो कौन सी दिशा होगी, उत्तर पूर्व हो गई। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। तो यह थे आज के तीस नंबर पेपर के पूरे पचास क्वेश्चन, और नेक्स्ट पार्ट में हम इकतीस नंबर के करेंगे और यह सीरीज पूरे पचास पेपर सेट तक चलती रहेगी। तो रोजाना समय पर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलते हैं नेक्स्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।